इलेक्शन कमीशन के लाख कोशिश के बाद भी मत प्रतिशत न बढ़ पाने का एक बड़ा कारण गर्मी का कहर भी है। दोपहर है, आप देख सकते हैं कि सुल्तानपुर का यह राजकीय इंटरमीडिएट कॉलेज है जहां जो भीड़ होनी चाहिए, चूंकि हम लोग सुबह आए थे तो यहां लंबी लंबी कतारें लगी हुई थी, लेकिन धूप का ही असर कहेंगे कि यहाँ पे जो तादाद है वो तादाद नहीं, आप देख सकते हैं कि गिने चुने लोग आ रहे हैं और ये सुरक्षाकर्मी बैठे हुए हैं। तो जो भीड़ होनी चाहिए थी और उसके लिए प्रशासन लाख व्यवस्था की आप देख देख सकते हैं कि बाहर टेंट भी लगाया गया है। कारण साफ है कि जब हमारे सम्मानित मतदाता आएंगे तो टेंट के नीचे अगर लाइन भी लगेगी तो टेंट के नीचे रहेंगे, उनको धूप नहीं लगेगी। लेकिन धूप का कहर ये है कि इस समय सुल्तानपुर का जो तापमान है वो 43 से ऊपर जा रहा है और वही लोग मतदान करने आ रहे हैं जो ये सोच के आ रहे हैं कि चलिए इस समय जो कतार होगी वो ख़त्म हो चुकी होगी, भीड़ कम होगी। वही हो भी रहा है। मैं एक बार फिर अपने सहयोगी से कहूँगा कि दिखाए भीड़ का जो आलम होना चाहिए, जो चूँकि मैं सुबह खुद यहाँ पे आया था कि लंबी कतारें लगी थी, लेकिन गर्मी का कहर का असर है कि यहाँ जो लोग हैं, मतदाता है, उनकी संख्या नदारत है। वही लोग यहाँ पे मौजूद है जिस जिसको मैंने जिक्र किया कि वो भीड़ से बचने के लिए आए हैं या अपने अपने पार्टियों के पोलिंग एजेंट है। सहयोगी शहनवाज खान के साथ रजनीश पांडे, Bharat Express, सुल्तानपुर।